नमस्कार, मैं हूं आंचल, आप देख रहे हैं Today24 News. आइए नजर डालते हैं आज की बड़ी खबरों पर।
भारत निर्वाचन आयोग के निर्देशानुसार आज से प्रारंभ हुए विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम का शुभारंभ देवरिया जिलाधिकारी अखंड प्रताप सिंह ने स्थानीय राजकीय महिला महाविद्यालय देवरिया में छात्राओं के बीच फार्म माइनस छह का वितरण के साथ किया। इस अवसर पर उन्होंने छात्राओं से अपेक्षा के साथ कहा कि वे स्वयं जो अर्हता आयु 18 वर्ष 1 जनवरी 2024 को पूर्ण कर रहे हों, वे अपना नाम मतदाता सूची में अवश्य ही जुड़वाएं तथा अपने आप पास के लोगों को भी इसके लिए प्रेरित करें। जिलाधिकारी ने इस अवसर पर छात्राओं एवं उपस्थित सभी जनों को लोकतांत्रिक मूल्यों के प्रति शपथ भी दिलाई। उन्होंने कहा कि भारत की लोकतंत्र ही ताकत है और इसके मूल्य ही तमाम विविधताओं के बावजूद भी अखंड एवं अक्षुण्ण रखने में अपनी शक्ति प्रदान करता है और यह शक्ति मतदान से प्राप्त होती है। सभी को बराबरी का अधिकार लोकतंत्र देता है। समाज का समावेशी व प्रगति लोकतंत्र की सुदृढ़ता से ही संभव है और यह अधिकाधिक मतदान प्रतिशत होने से ही और सुदृढ़ता आएगी। उन्होंने अर्ह मतदाताओं को सूची में सम्मिलित करने तथा जो भी अनर्ह मतदाता हो उन्हें विलोपित करने पर जोर दिया। साथ ही उन्होंने सभी से अपेक्षा किया कि वे मतदान अवश्य ही करें और वे इसका संदेशवाहक भी बने तथा दस माइनस दस लोगों को जागरूक करें, इसे एक श्रृंखला का भी रूप दें। प्रयास हो कि आगामी लोकसभा चुनाव में मतदान प्रतिशत कम से कम पचहत्तर प्रतिशत अवश्य ही हो। इसके लिए लोगों में जागरूकता लाई जाए और जो भी अर्ह मतदाता हो उनका नाम अवश्य ही जोड़ा जाए। इस पर भी विशेष रूप से ध्यान दिया जाए कि महिला मतदाता का नाम सूची में किसी भी दशा में न छूटे। पुनरीक्षण का ये कार्यक्रम आज से प्रारंभ होकर शून्य नौ दिसंबर तक संपन्न होगा। इस बीच शून्य छह विशेष अभियान की तिथियां भी निर्धारित की गई है। इन तिथियों में बीएलओ अपने मतदान केंद्रों पर मतदाता सूची व फार्म छह, फार्म सात एवं फार्म आठ के साथ उपस्थित रहेंगे। इन तिथियों में ऐसे व्यक्ति जिन्हें मतदाता सूची में नाम जुड़वाना हो या नाम अपमार्जित या संशोधन कराया जाना हो, वे बूथों पर पहुंचकर प्राविधानों के अनुसार फॉर्म भरकर बीएलओ को देंगे। मतदाता सूची में पंजीकरण कराने हेतु विशेष तिथियां 4 नवंबर, 5 नवंबर, 25 नवंबर, 26 नवंबर, 2 दिसंबर तथा शून्य तीन दिसंबर निर्धारित की गई है।
फिलहाल के लिए बस इतना ही। बने रहिए Today24 News के साथ।